Friends, welcome back to my channel Basic Linguistics. आज इस वीडियो में हम ग्रामर ट्रांसलेशन Method के बारे में डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जान लेते हैं कि ग्रामर ट्रांसलेशन Method आखिर है क्या। Grammar translation Method is one of the oldest method in language teaching. Okay, so हमें याद रखना है जो ग्रामर ट्रांसलेशन Method है सबसे ज़्यादा पुराना जो Method अपनाया जाता था उनमें से है ये सबसे पुराना, ठीक है, ओल्डेस्ट Method है। In which the target language is taught in students native languages. तो इसमें क्या करते थे, जो भी टारगेट लैंग्वेज होता था वो जो स्टूडेंट की नेटिव लैंग्वेज होती थी उसके बेस पे ही सिखाया जाता था, ठीक है। और in this method a language is approached first through a detailed analysis of its grammar rules and then the learners are asked to practice, uh, the task of translation by applying the knowledge of the target language that they have acquired. Okay, so इसमें क्या किया जाता है, ये Method, uh, first of all इसमें, uh, जो भी आपके टारगेट लैंग्वेज है, ठीक है, जो लैंग्वेज आप सीखना चाह रहे हो, टारगेट लैंग्वेज मतलब जो आप सीखना चाह रहे हो वो लैंग्वेज, सबसे पहले उसके ग्रामर, जो भी ग्रामर रूल्स होते हैं वो सारी चीज़ें आपको पढ़ना पड़ता है, उन सब चीज़ों को आपको एनालिसिस करना पड़ता है और उसके बाद ये सब चीज़ों का फिर प्रैक्टिस किया जाता है बाद में। पहले सबसे पहले उनके ग्रामर रूल्स वगैरह को याद करना पड़ता है, तो उनको सीखना पड़ता है आफ्टर that. सो उसके बाद क्या करते हैं, learners are asked to practice, उनको फिर प्रैक्टिस के लिए पूछा जाता है the task of translation by applying the knowledge of the target language. फिर उसके बाद वो देखते हैं कि आपने कितना कुछ सीखा हुआ है, उसके बेस पर आप कुछ टास्क करें या प्रैक्टिस करें उसके बेस पर। A second language is taught all, always with reference of the learner's first language in grammar translation method. तो हमको याद रखना है जो सेकेंड लैंग्वेज होगा वो हमेशा किसके रेफरेंस पे सिखाया जाएगा आपको, आपके फर्स्ट लैंग्वेज के रेफरेंस पर। Almost no attention is paid to develop speaking skills, uh, or ability, rather they focus on writing. Okay, तो इसमें क्या किया जाता है, याद रखना है कि इसमें कोई भी अटेंशन पे नहीं किया जाता स्पीकिंग एबिलिटी को, सिर्फ इसको किस, किसमें फोकस किया जाता है, राइटिंग में। मीन्स आप ये समझ सकते हैं कि ये जो ग्रामर ट्रांसलेशन Method है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ध्यान में नाम से ही, मैं कितनी बार बोलती हूँ अपने वीडियोस में कि आप कभी भी टॉपिक को पढ़ें तो टॉपिक से ही चीज़ों को समझने की कोशिश करें। ये क्या बोल रहे हैं, grammar translation Method, right. Grammar translation का मतलब ये हो गया कि आपकी जो ग्रामेटिकल रूल्स वगैरह हैं सिर्फ उनका ट्रांसलेशन करना आप सीखेंगे, दैट्स इट। इसमें कोई भी किसी तरह का स्पीकिंग एबिलिटी को सुधारना या कहना चाहिए जो आपकी स्किल्स है स्पीकिंग वाली तो उसको सुधारने में कोई अटेंशन आपको नहीं दिया जाएगा। ये सिर्फ आपको इसलिए सिखाया जाएगा ताकि आप उसको लिख सकें और कभी भी ज़रूरत पड़ने पे आप उसका यूज़ कर सक सकें। जैसे कि कह सकते हैं कि समटाइम्स क्या होता है कि हमें दूसरे लैंग्वेजेस में वर्क करना पड़ता है तो हम उस लैंग्वेज को उसके ग्रामर ग्रामर के हिसाब से इतना सीख लें कि हम उसके विषय में कुछ भी आए तो हम लिख सकें। ठीक है, बोल बोल पाएँ या नहीं, इसमें कोई अटेंशन नहीं किया जाएगा, सिर्फ इसमें लिखना इम्पोर्टेंट होता है। ठीक है, so new words are taught with the help of bilingual dictionaries और वर्ड लिस्ट। अब बात यह है कि जैसे हम आ, कोई भी लैंग्वेज सीखते हैं तो उनके बारे में हमें पता रहता नहीं है, तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है कि हम बाइलिंगुअल डिक्शनरीज यूज़ करें। तो इसमें जो बच्चे होते हैं, जो लर्नर्स होते हैं, वो बाइलिंगुअल डिक्शनरीज यूज़ करते हैं, जिसको यूज़ करने से आप, आपका जो नेटिव लैंग्वेज रहेगा एक वो, और एक जो आपका टारगेट लैंग्वेज है उसकी, दोनों की डिक्शनरी होगी आपके पास, और जिसका मीनिंग आपको नहीं पता चलेगा वो आप देख लेंगे और ऐसे करके ही आप सीखेंगे। So sentence is treated as a basic unit of teaching and language practices. तो यहाँ पे सेंटेंस जो होता है, ठीक है, यहाँ पे पूरा जो एक सेंटेंस होता है वो एक basic यूनिट की तरह काम करता है। याद रखना है, छोटी छोटी टॉपिक्स हैं, मतलब सॉरी छोटे छोटे वर्ड्स हैं जहाँ पे हमें फोकस करना पड़ता है। तो इसमें ये है कि आपकी जो सेंटेंसेस हैं, आपको वर्ड में फोकस नहीं करना, याद रखना वर्ड में फोकस नहीं करना। यहाँ पे पूरी पूरी एक होल सेंटेंस जो बनता है, जिनकी मीनिंग एक साथ निकल के आती है, वो सेंटेंस को ही एक basic यूनिट की तरह ट्रीट करना है, ठीक है, टीचिंग या लैंग्वेज प्रैक्टिसेस में। नेक्स्ट आप देख लेंगे, okay, most salient features of this method is that grammar is taught deductively. ठीक है, यहाँ पे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ याद रखना कि कभी-कभी क्या होता है एग्जाम्स में पूछा जाता है डिडक्टिव Method कौन सा है और इंडक्टिव कौन सा है, तो याद रखना जो ग्रामर ट्रांसलेशन Method है वो डिडक्टिव है। ठीक है, डिडक्टिव है। इन दिस अप्रोच, इसमें होता क्या है, in this approach which means the students are expose to grammar rules first and they are supposed to engage in, uh, translation after, um, only after memorizing all the rules. Okay, deductive method का मतलब है कि सबसे पहले आपको ग्रामर रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं, आफ्टर that जब आपको वो चीज़ें याद हो जाती हैं, ठीक है, उसके बाद ही आप उसका ट्रांसलेशन करोगे, राइट। तो ये होता है deductive method. Towards the mid nineteen century several factors led to the rejection of the grammar translation method. कुछ फिर जो नाइनटीन सेंचुरी में आते आते क्या होने लगे कि ग्रामर ट्रांसलेशन Method को रिजेक्ट कर दिया गया। The time saw the increase communication among the European which naturally demand the proficiency in oral communication. क्योंकि हमने पहले भी बात कर ली कि ये लैंग ये जो Method है इस पर आप सिर्फ लिख सकते हो या आप पढ़ सकते हो, बट उसको यूज़ ओरल कम्युनिकेशन में नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए जब ज़रूरत पड़ती है, जब डिमांड बढ़ी कि जो ओरल कम्युनिकेशन है उसको ज़्यादा महत्व दिया जाए, तो धीरे धीरे जो ग्रामर ट्रांसलेशन Method था वो यहाँ पे उसको रिजेक्ट कर दिया गया। And soon the emphasis of language teaching on written language shifted to spoken language of every day communication. आप भी जानते हैं कि अभी धीरे धीरे जो लिखने का जो आपका स्किल्स रहता था या कहना चाहिए रिटन लैंग्वेज धीरे धीरे आपकी स्पोकन लैंग्वेज में अब कन्वर्ट होता जा रहा है डे बाय डे। अब देख लेंगे आ, कुछ Characteristics हैं जो ग्रामर ट्रांसलेशन Method में ध्यान रखना है। It helps to learn a foreign language and its correct sentence structure. तो याद रखना है, because हमने क्या बताया कि ये सिर्फ आपको लिखने में और आपके ग्रामर ग्रामेटिकल चीज़ों में ध्यान रखना है, तो ये हेल्प करता है आपको फॉरेन लैंग्वेज को सीखने में और उसके जितने भी करेक्ट सेंटेंस स्ट्रक्चर है उनको सीखने में, ठीक है। सेकंड है allow the students to be able to read and write a new language. इसमें क्या होता है, दो चीज़ें याद रखना, एक तो आप पढ़ सकते हो, दूसरा आप लिख सकते हो। मैंने कहा पहले भी कि ये सिर्फ इन्हीं के लिए है, आप पढ़ना और लिखना जो एक फॉर्मली काम में आता है वो चीज़ें आप कर सकते हो, बट स्पीकिंग और ये सब चीज़ों में ध्यान नहीं देना है। तो to to enable students to use interchangeable words and phrases. जो इंटरचेंजेबल वर्ड्स एंड फ्रेज रहते हैं, कहना चाहिए जिनको हम एक एक की जगह में दूसरा कुछ यूज़ कर सकते हैं ना। कई बार होता है हम अपनी लैंग्वेज में वो वर्ड याद नहीं आता तो हम उसके जगह में कुछ और चीज़ें यूज़ करके उसका याद कर सकते हैं उसी चीज़ को। तो ऐसे जो स्टूडेंट्स रहते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। And they get to learn new vocabulary and new words. Of course वो जब अगर आप न्यू लैंग्वेज किसी कोई भी फॉरेन लैंग्वेज या टारगेट लैंग्वेज को आप सीख रहे हो तो जनरली जनरल सी बात है कि आप न्यू वोकेबलरी और वर्ड्स को सीखोगे। It does not enable students skills in listening and speaking of foreign language. ये हमने पहले भी बात कर ली है, ठीक है। लिसनिंग और स्पीकिंग में फोकस नहीं करना है। G G T M it means क्या आप बोलेंगे, ग्रामर ट्रांसलेशन Method, ओके। तो G T M classes are primarily conducted in the mother tongue. सबसे पहले इनकी क्लासेस आपकी मदर टंग में ही लगती है, क्योंकि मदर टंग क्योंकि आप वो जानते हो और जो आपका टारगेट लैंग्वेज उसके बारे में नहीं जानते तो फर्स्ट ऑफ ऑल उसी को आपको से शुरुआत किया जाता है। Focus on pronunciation and communication aspects is lesser than reading and writing. तो ज़ाहिर सी बात है, जहाँ पे हम स्पीकिंग uh, की कोई बात ही नहीं कर रहे हैं, स्पीकिंग स्किल्स की कोई बात नहीं कर रहे हैं, तो लिसनिंग और आपका लिसनिंग और uh, क्या बोलना चाहिए, प्रोनाउंसिएशन, ओके, प्रोनाउंसिएशन में कोई फोकस नहीं रहेगा ना कम्युनिकेशन में रहेगा। आप कैसे उसको प्रोनाउंस कर रहे हैं या कैसे आप उस लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट रहेगा ही नहीं, क्योंकि स्पीकिंग स्किल्स तो आप इसमें इंक्लूड ही नहीं है ना। तो बल्कि हम किसमें ध्यान देते हैं ज़्यादातर, रीडिंग और राइटिंग में, ठीक है, क्योंकि करेक्टली हमने जो भी ग्रामर ग्रामर रूल्स फॉलो किए उसमें नहीं किए, वो सारी चीज़ें ध्यान रखनी होती है। Next is the procedure of grammar translation translation method, sorry translation होगा ये। सो, अब देखेंगे प्रोसीजर क्या रहता है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड का, ठीक है। तो फर्स्ट देख लेंगे, इन द फर्स्ट स्टेप, पहले स्टेप में देखेंगे अब paragraph is read by a teacher and some difficult words are marked out of it. क्या करेंगे, पैराग्राफ लेंगे, उसको टीचर पढ़ते हैं, वहाँ पे देखते हैं कुछ अगर डिफ़िकल्ट वर्ड्स आते हैं उनको मार्क कर लेते हैं। Secondly, these marked words are converted into the native language of student. क्या करेंगे, अब देखो वो डिफ़िकल्ट वर्ड हमने नोट किया, उसी जो डिफ़िकल्ट वर्ड है उसी को हम क्या कर देंगे, कन्वर्ट कर देंगे आपके नेटिव लैंग्वेज में। फिर then a paragraph is read once again and is translated by a teacher line by line. उसको फिर से पढ़ेंगे उस पैराग्राफ को टीचर और फिर लाइन बाय लाइन उसको ट्रांसलेट करेंगे। Then all the grammatical items are taught about to students. फिर जितनी भी ग्रामेटिकल आइटम्स रहेंगे उसको स्टूडेंट को सारा बताया जाएगा। Students can also be asked to convert the passage of their native language into a foreign language to make it more clear to them. और जब वो टीचर ये सारी चीज़ें प्रोसेस फॉलो कर लेते हैं और बच्चे को समझ में आ जाता है, तो वो फिर क्या करते हैं कि कोई भी पैराग्राफ दे देते हैं बच्चों को और बोलते हैं कि आप जो टारगेट लैंग्वेज है उसको आप अपने नेटिव लैंग्वेज में कन्वर्ट करो। तो ऐसा करते उनको ज़्यादा ध्यान में भी रहता है और प्रैक्टिस भी होती है और इस तरह से वो फिर सीख सीख जाते हैं, उनको मोर क्लियर हो जाता है। नेक्स्ट आप देख लेंगे Merits, मतलब इसके जो प्रॉफिट्स हैं या कहना चाहिए जो इसकी वजह से जो अच्छी चीज़ें हमको सीखने को मिलती है वो चीज़ें देखेंगे। It makes the concept more clear and new words, phrases and vocabulary is introduced. ठीक है, इस ये क्या करता है, हमको बहुत अच्छा क्लियर करता है कॉन्सेप्ट को, चाहे वो न्यू वर्ड को लेकर हो, फ्रेजेस को लेकर हो, वोकेबलरी हो, ये सारी चीज़ हम सीख जाते हैं। Learning gets easy as the conduction is done in the native language.
It promotes the skills of reading and writing effectively. For class conduction, very less teacher material aid is needed and also the method can be taught is overcrowded classes. Students feel uncom- uh, sorry, comfortable as the mother tongue is used to teach any foreign language and they are free to ask the question in between. So बहुत ईजी है आपको क्या क्या चीज़ें पहला तो पॉइंट हमने समझा दिया। सेकंड पॉइंट कहता है कि आप नेटिव लैंग्वेज में अगर आपको किसी चीज़ को कर रहे हैं तो बहुत इजी हो जाता है क्योंकि हम उस लैंग्वेज को जानते हैं तो वो उसके लिए बहुत ईजी हो जाता है। साथ ही साथ हमको रीडिंग और राइटिंग के लिए बहुत अच्छा एक कहना चाहिए प्रमोट करता है। और साथ ही जो भी हाँ इसमें कोई ज़्यादा जो जो भी मटेरियल्स होते हैं टीच टीचिंग मटेरियल्स एड्स होते हैं, वो सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं रहती। और अगर ओवर क्राउडेड क्लास भी है तो भी टीचर बता सकता है, समझा सकता है। और सेकेंडली कि आप बहुत कंफर्ट फील करते हो क्योंकि आपके मदर टंग का यूज़ किया जाता है और किसी भी तरह से जो भी आपके फॉरेन लैंग्वेज है या मदर लैंग्वेज, आप कोई भी क्वेश्चन आस्क करना चाहो तो उसको पूछ सकते हो और उस बेस पे आपको वो सारी चीज़ें बता दी जाती है। तो ये कुछ लाभ थे उससे और कुछ डी Demerits भी हैं कि क्या क्या उसमें फ़ायदा नहीं मिलता हमको, क्या क्या चीज़ें हम नहीं कर पाते। तो देखेंगे one of the major disadvantage of G T M is that is restricts the skills of speaking and listening to a foreign language. तो जैसे कि बात किया, इसमें स्पीकिंग और लिसनिंग का कुछ है ही नहीं, इसको हम नहीं सीख रहे हैं। तो एक तरह से कहना चाहिए एक रिस्ट्रिक्शन है कि आप सिर्फ लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, बट बोलना और सुनना इसके लिए आपको नहीं बताया जाता। तो एक तरह से रिस्ट्रिक्शन यहाँ पर लिमिट है कहना चाहिए तो। And the natural order of learning any language is listening, speaking, reading and writing, but in G T M reading is facilitated first. Okay, so यहाँ पे एक और चीज़ है, बहुत ध्यान देने वाली बात आपको मैं बताती हूँ। जो एक नेचुरल ऑर्डर होता है सीखने का, कुछ भी चीज़ सीखने का एक नेचुरल ऑर्डर होता है आपका। फर्स्टली आपका होता है listening, after that speaking, then reading and lastly writing. आप खुद ही देखो, जब कुछ चीज़ें आप सीख रहे होते हो तो सबसे पहले आप क्या करोगे? आप डायरेक्ट, आपको कुछ पता नहीं है तो आप बोल नहीं सकते, राइट? ना ही आप लिखना सीख जाते हो, ना ही आप बोलना या, है ना। तो आप सबसे पहले क्या सीखते हो? सुनना। सामने वाला क्या बात कर रहा है या आपके एनवायरनमेंट में क्या चीज़ें चल रही हैं उनको आप सुनते हो। फर्स्टली आप सुनते हो तो आपका लिसनिंग पहला हो गया नेचुरल ऑर्डर। सेकंड में आप क्या करते हो, जब आप सुनते हो तो तुरंत ही आप लिखने या लिखने पढ़ने तो नहीं लग जाते, आपको नहीं पता है इतना भी कि आप लिख सको पढ़ सको, उसके लिए चीज़ें और थोड़ा टाइम भी चाहिए होता है। तो आप क्या करोगे, पहले सुनते हो फिर आप उसको बोलना चाहते हो मतलब बोलना स्टार्ट कर देते हो। तो जो स्पीकिंग है वो सेकंड में आता है। थर्ड में आपका आता है कि आप देखो, जब तक आप पढ़ना नहीं सीखते तो आप लिखते नहीं हैं। ठीक है, ये तो फिर आप लिखोगे भी तो ऐसे ही कुछ भी लिख दोगे जिसका कोई मतलब नहीं रहता। बट रीड पहले आप रीडिंग करना सीखते हो, आफ्टर that आप राइटिंग करना सीखते हो। तो ये एक नेचुरल ऑर्डर होता है किसी भी लैंग्वेज को सीखने का, ये भी थोड़ा याद रखना। इसकी वीडियो मैंने नहीं बनाई हुई है, बट यहाँ पे आया तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि ये नेचुरल ऑर्डर है, आप बहुत अच्छे से याद रखना। आप खुद ही एक नेचुरली आप दिमाग में ला सकते हैं कि फर्स्ट में कौन सा ऑर्डर आ सकता है। पहले तो आप सुन ही सकते हो, फिर बोलोगे, फिर लिख सॉरी पढ़ोगे, then लिखोगे। तो ये एक नेचुरल ऑर्डर होता है। बट यहाँ पे एक और चीज़ क्या नहीं हो रहा है, एक नेचुरल ऑर्डर फॉलो नहीं हो रहा है, क्योंकि ग्रामर ट्रांसलेशन Method क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है कि यहाँ पे रीडिंग को सबसे पहले ला दिया कि आप पढ़ो और लिखो। यहाँ पे स्पीकिंग और लिसनिंग जो कि पहले नंबर पे आने चाहिए, उनका कोई वैल्यू नहीं है। और ये कहना चाहिए कि कोई किसी तरह का इसमें ऑर्डर फॉलो नहीं किया जा रहा है और डायरेक्ट इसमें सिर्फ रीडिंग का आपको बताया जाएगा, आफ्टर that आप उसको लिखेंगे। तो ये, ये इसमें ग्रामर जो नेचुरल ऑर्डर है वो फॉलो नहीं हो रहा। Proper conversational skill in foreign languages still remain hurdle. अभी तक क्योंकि आपने सिर्फ लिखना और पढ़ना सीखा है लेकिन आपने बोलना नहीं सीखा ना, तो अभी भी आपका जो कन्वर्सेशनल स्किल्स है फॉरेन लैंग्वेज में अभी भी बाकी रह गया। और फिर है G T M focus focuses on formal and bookish grammar grammar rules. हाँ, तो इसमें आप क्योंकि आपने सारी डिक्शनरी से और ग्रामेटिकल रूल से सारी चीज़ें आपने कवर करी है, पढ़ी है, तो इसमें सिर्फ आपको फॉर्मल और सिर्फ बुकिश नॉलेज रहेगा, बुकिश जो ग्रामेटिकल रूल्स हैं उसी के बारे में पता रहेगा। So it does not enhance proper learning of the foreign language. तो इसको हम ये नहीं कह सकते कि आपने फॉरेन लैंग्वेज की एक प्रॉपर लर्निंग कर ली है और उसको बढ़ावा दिया जाए, तो कुछ इस तरह से ये भी डीमेरिट हो गई। फिर it takes time to translate each and every word under G T M as students as well versed in their mother tongue and they need time to think to translate. तो इसमें भी थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है ये चीज़ें कि आप क्योंकि वर्ड टू वर्ड पूरा आप ट्रांसलेट करते हो, आपके मदर टंग में एक बार देखते हो, फिर उसका फॉरेन लैंग्वेज में क्या मीनिंग हुआ, वर्ड टू वर्ड आप उसको जब ट्रांसलेट करते हो तो कहना चाहिए कि कुछ बहुत ज़्यादा टाइम टेकन भी हो जाता है। और कई बार आप क्या होता है कि आ, कई बार हम सोचना पड़ता है कि हम उसको कैसे ट्रांसलेट करें या बहुत, क्योंकि लेंथी होता ही है क्योंकि वर्ड टू वर्ड पूरा करना पड़ता है हमको ट्रांसलेट, राइट। तो कुछ इस तरह से Demerits थे ग्रामर ट्रांसलेशन Method के। तो और कुछ चीज़ें हैं इसमें ऐड करने के लायक, लेकिन ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो रही थी तो मैंने इतना ही कुछ ऐड किया है। एंड I hope आप लोग को समझ में आया होगा। और प्लीज़ गाइज अगर आप लोग को समझ में आता है तो आप मेरी चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आपसे मैं पहले भी बोलती आ रही हूँ कि अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए है तो आप प्लीज़ कमेंट करें मुझे, मैं उस उस टॉपिक पे वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगी। Thank you so much for watching.